हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग। आज हम लोग ट्रैक्शन का एक टॉपिक पढ़ेंगे जिसमें हम लोग ऑक्सिलरी इक्विपमेंट की बात करेंगे। और इससे पहले लास्ट वीडियो के अंदर हमने locomotive के मेन इक्विपमेंट की बात किया था और आपसे रिक्वेस्ट है कि वो वाला वीडियो ज़रूर देखिएगा जिसके अंदर हमने locomotive बनाया था और locomotive के अंदर सर्किट डायग्राम दिखाया, जहां पर हमने पेंटोग्राफ दिखाया और हमारा सर्किट ब्रेकर को दिखाया था, ट्रांसफार्मर को दिखाया था और आपका रेक्टिफायर, स्मूथिंग चौक, ये सारे इक्विपमेंट को दिखाया था। और ये जो इक्विपमेंट था इसी को हम लोग locomotive का मेन इक्विपमेंट कहते हैं। तो वहाँ पर हम लोग देखा था कि ट्रांसफार्मर का क्या पर्पस था और हमारे पास टैप चेंजर का क्या यूज़ हो रहा था, रेक्टिफायर का क्या यूज़ हो रहा था और इसी तरह स्मूथिंग रिएक्टर का का, क्या काम था, वो सारा चीज़ हम लोग बात कर चुके हैं लास्ट वीडियो के अंदर। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि एक बार उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। आइए देखते हैं इस इस टॉपिक के अंदर, इस वीडियो में क्या-क्या बात करना हम लोग को। तो इस टॉपिक के अंदर हम लोग को Auxiliary Circuit इक्विपमेंट, या इसको आप ऑक्सिलरी इक्विपमेंट भी बोल सकते हैं, ऑफ इलेक्ट्रिक locomotive, यानी locomotive के अंदर जो हमारा ऑक्सिलरी सर्किट है उसके अंदर हमारा ऑक्सिलरी इक्विपमेंट क्या-क्या यूज़ होता है हम लोग उसको देखेंगे। तो यहाँ पर जो डायग्राम दिख रहा होगा आपको एक्चुअल समझ में नहीं आ रहा होगा, लेकिन हमने ये जो डायग्राम बनाया है ये डायग्राम आपका locomotive का फ्रंट का डायग्राम, यानी सामने से आप जो locomotive इंजन को देखते हैं तो वो जो सामने आपको चित्र डायग्राम दिखता है उसी चीज़ को हमने यहाँ पर रिप्रेजेंट किया है, दिखाया है। आइए समझते हैं क्या क्या इस डायग्राम के अंदर है और कौन-कौन सा हमारा ऑक्सिलरी इक्विपमेंट है। तो हमने सबसे पहले लाइट दिखाया, अलग-अलग हमारा लाइट यूज़, यानी हमारे पास head light होता है, flasher light होता है, अलग-अलग प्रकार का लाइट हम लोग locomotive में लगाते हैं अलग-अलग पर्पस के लिए। तो वो क्या-क्या पर्पस है, उसका फंक्शन क्या है, हम लोग, अ, उन सारे लाइट के बारे में जानेंगे, horn के बारे में जानेंगे और भी बहुत सारा हमारा डिफरेंट ऑक्सिलरी इक्विपमेंट है, उन सारे इक्विपमेंट के बारे में एक-एक करके हम लोग जानेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं हम लोग डायग्राम के अंदर जो सबसे पहले हमने दिखाया है वो head light. जैसे हमारा बाइक के अंदर या कार के अंदर भी अलग-अलग लाइट होता है और उसका फंक्शन अलग होता है। मेन लाइट या सामने हमारा head light कहते हैं, साइड इंडिकेटर लाइट होता है, बैक में लगा हुआ लाइट होता है। इसी तरह locomotive के अंदर भी डिफरेंट लाइट है और उसका अलग-अलग पर्पस है। तो सबसे पहले head light को समझिए। इस head light को आप मेन लाइट भी कह सकते हैं और इसी मेन लाइट के सहारा से क्या होता है, लोको पायलट रात में ड्राइविंग या रात में locomotive को चलाता है, सामने की चीज़ें उसको देख पाता है। यह हमारा डे के टाइम में, दिन के टाइम में भी अगर हमारा मान के चलिए locomotive किसी टनल के अंदर और जो है किसी गुफा के अंदर जा रहा है जहाँ पर अंधेरा है, तो इसी head light का यूज़ किया जाता है। तो locomotive के अंदर जो head light लगा होता है ये आप सेंटर पार्ट में देख रहे हैं, यहाँ पर ये सेंटर पार्ट में लगा होता है और कहीं कहीं पर ये हमारा टॉप पार्ट में जो सबसे ऊपर वाला पार्ट होता है, रूफ पार्ट, वहाँ पर लगा होता है। तो अलग-अलग locomotive का डिज़ाइन अलग-अलग होता है तो उसमें अलग-अलग जगह हो सकता है। तो हमने इस डायग्राम के हिसाब से सेंटर पार्ट में दिखाया है, locomotive के सेंटर पार्ट में, सेंट्रल पार्ट में हमारा head light लगा हुआ है और इसी लाइट के सहारे से locomotive, लोको पायलट अपना ड्राइविंग का काम कर पाता है, ठीक है। और इस हेड लाइट जो हमारा काम करता है ये लगभग 24 वोल्ट पर काम करता है और इसका जो वाट होता है लगभग एक हमारा 100 वाट या हमारे पास 90 वाट, 90 वाट पर काम करता है। कहीं से कहीं पर हमारा 250 वाट भी देता है, 250 वाट पर ये हमारा हेडलाइट काम करता है। और इसमें एक सिंगल बल्ब, सिंगल हेडलाइट के अंदर दो फिलामेंट लगा होता है, ट्विन फिलामेंट हैलोजन लैंप होता है। यानी अगर मान के चलिए एक हैलोजन लैंप या एक फिलामेंट आपका मेल्ट हो जाता है, पिघल जाता है, तो दूसरा फिलामेंट से आपका काम चलेगा। तो इसीलिए आपका दो बल्ब होगा और सिंगल बल्ब के अंदर दो दो फिलामेंट लगा हुआ होगा और एक बल्ब आपका एक फिलामेंट मेल्ट हो जाएगा तो दूसरे से आपका काम कंटिन्यूअस चलता रहेगा। तो ये तो हेडलाइट की बात हो गई। और इस जो फोकस करता है ये लगभग 360 मीटर तक फोकस करता है, यानी तीन साढ़े तीन सौ मीटर तक लाइट इससे आपको सामने की चीज़ें ट्रैक आपको दिखेगा और सामने ट्रैक पर कोई चीज़ आ जाएगी तो वो आपको दिख पाएगा। तो ये तो हेड लाइट की बात हुई। और दूसरा लाइट हम लोग यूज़ करते हैं flasher light. ये flasher light का काम क्या है? flasher light का मेनली जो काम होता है ये इमरजेंसी पर्पज़ के लिए होता है, या आपके locomotive के अंदर कोई ख़राबी हो गया या कोई इमरजेंसी, इमरजेंसी हो गया तो उस स्थिति में हम लोग क्या करते हैं, इस flasher light का यूज़ करते हैं जो locomotive के ऊपर के पार्ट में लगा हुआ होता है। और दूसरा जो मेन काम flasher light का होता है, ये सामने से आने वाला, मान के चलिए इधर से कोई हमारा locomotive आ रहा है और इधर से भी कोई ये locomotive है और यहाँ से हमारा ये वाला locomotive जा रहा है, तो इसमें मान के चलिए हम पहले इधर से ट्रैक से होते हुए जा रहे हैं और देख रहे हैं कि इस ट्रैक के अंदर कोई प्रॉब्लम है, यहाँ पर कोई दिक्कत हो सकता है, तो हम क्या करेंगे, अपने locomotive के flasher light को जला देंगे। उससे क्या होगा कि यहाँ से जो हमारे पास हमारे एडजेसेंट में बगल में जो locomotive आ रहा है, ट्रेन आ रहा है, ये इस ड्राइवर लोको पायलट को पता चल जाएगा कि आगे हमारे ट्रैक में कोई दिक्कत है और यहीं से वो क्या कर देगा, अपने लोको को रोक देगा और इसको पता मालूम हो जाएगा कि आगे हमारे पास कोई डिफ़िकल्टी इमरजेंसी आने वाला है। तो अगले locomotive को भी अलर्ट करने के लिए यहाँ पर हम अपने locomotive का क्या करेंगे, flasher light जलाएंगे, जिसके वजह से हमारा आने वाला जो सामने से locomotive है उसको इंडिकेशन मिल जाएगा कि हमारे ट्रैक पर कोई प्रॉब्लम है। तो ये flasher light का काम होता है। और ये flasher light आपका टॉप में, यानी locomotive है, इस locomotive के टॉप में रूफ के पास बिल्कुल लगा होता है, जिसके कारण ये बहुत दूर से दिखता है। लगभग दो किलोमीटर के रेंज से भी ये flasher light आपको दिख जाएगा और दूर से आपको इंडिकेशन मिल जाएगा कि कोई इमरजेंसी सिचुएशन है और किसी ट्रैक में कोई प्रॉब्लम है। दूसरा, ये पोजीशन बदल सकता है। हमने यहाँ पर सेंटर में दिखाया है। इसके अलावा अगर हम हेड लाइट को ऊपर में दिखाएंगे, किसी किसी लोको में होता है, ऊपर में होता है हेडलाइट, तो आपका flasher light बगल में आ जाएगा, उसके लेफ्ट साइड में या राइट साइड में आपका flasher light हो जाएगा और मेन लाइट आपका टॉप में चला जाएगा। लेकिन अभी जो हम डायग्राम बनाए हुए हैं वो सेंटर में दिखाया और टॉप में हमने flasher light को दिखाया है, ठीक है। ये तो आपका हेड लाइट और flasher light की बात हुई। तीसरा जो लाइट लगा होता है जिसको हम मार्कर लैंप या marker light कहते हैं।
अब इसमें हमारे पास दो तरह का बल्ब होगा, एक रेड बल्ब होगा और दूसरा वाइट बल्ब होगा। सिमिलरली इधर भी रेड और वाइट बल्ब होगा। अब इसका काम क्या है, इसका काम हमारे पास locomotive आगे जा रहा है या पीछे आ रहा है, ये उस पर डिपेंड करता है। अगर हमारा locomotive फॉरवर्ड डायरेक्शन में है, नॉर्मल सिचुएशन में काम कर रहा हो, फॉरवर्ड आगे की तरफ बढ़ रहा है, तो ये हमारे पास वाइट लाइट जलेगा। दो वाइट लाइट दिख रहे हैं, ब्लू कलर से हम देखा है वाइट लाइट है, लेकिन ये आ, ये वाइट लाइट आपका ग्लो करेगा, जलेगा, यानी नॉर्मल आगे की तरफ हमारा locomotive बढ़ रहा है। लेकिन कभी-कभी locomotive बैक में भी आता है, मान के चलिए बॉगी से कनेक्ट करना है या ट्रैक चेंज करना है, तो locomotive हमारा बैक गियर में भी आता है, बैक रिवर्स डायरेक्शन में चलता है। तो रिवर्स डायरेक्शन में जब हमारा locomotive चलेगा तो उस समय ये रेड आपका रेड बल्ब या रेड लैंप आपका ग्लो करेगा और ये आपको बताएगा कि आपका locomotive रिवर्स डायरेक्शन में चल रहा है। ये सम कंडीशन के अंदर कोई हमारा क्रिटिकल सिचुएशन हो गया, कोई प्रॉब्लम हो गया, तो भी इस मार्कर लैंप को हम लोग यानी रेड लैंप को जला सकते हैं। लेकिन मेनली तौर से ये फॉरवर्ड और रिवर्स डायरेक्शन को दिखाएगा। फॉरवर्ड जलेगा तो आपका ये वाइट लाइट ग्लो करेगा और रिवर्स डायरेक्शन में आ रहे हैं, बैक आ रहे हैं तो रेड लाइट जलेगा। इस वाइट लाइट की जगह पर कहीं कहीं पर येलो लैंप का भी यूज़ होता है, लेकिन जनरली वाइट लाइट यूज़ होता है और सम केसेस में येलो भी हो जाएगा और रिवर्स में आ रहा है तो आपका रेड लैंप ग्लो करेगा। ये आपका तीनों प्रकार के लाइट की बात हो गई, head light, flasher light और आपका मार्कर लैंप। इसके अलावा आपका horn लगा हुआ होता है, यानी सबसे टॉप में आपका horn लगा हुआ है, जो आपको मालूम है नॉइस को प्रोड्यूस करता है। इस नॉइस से, इस आवाज़ से क्या होता है, आपको पब्लिक पीपल को या कोई एनिमल है उसको अलर्ट करने के लिए किया जा रहा है कि आपका इस ट्रैक पर locomotive आ गया है। तो locomotive यदि आगे चल रहा और आगे सामने कोई पब्लिक है या एनिमल है तो उस समय क्या किया जाता है, horn बजाता, horn दिया जाता है, नॉइस प्रोड्यूस किया जाता है, जिससे आगे सामने वाली चीज़ अलर्ट हो जाती है और ट्रैक से हट जाती है। तो अलर्ट करने के लिए पीपल को, पब्लिक को हम लोग horn का उपयोग करते हैं। और horn जो आपका वॉइस है ये अलग अलग टाइप से, कहीं पे लॉन्ग horn दिया जाता है, कहीं पे शॉर्ट horn दिया जाता है। तो अलग अलग पर्पज़ के लिए कभी लीव कर रहे हैं, कभी और किसी हमारे स्टेशन में इंटर कर रहे हैं, कभी यार्ड में इंटर कर रहे हैं, इसी हिसाब से अलग अलग जगह पर horn का लेंथ को भी बढ़ाते हैं। कहीं पे शॉर्ट horn हम लोग लेते हैं, कहीं पे लॉन्ग horn का यूज़ किया जाता है, तो अलग अलग प्रकार से horn को हम लोग बजाते हैं। ठीक है, तो ये आपका लाइट और horn की बात हो गई। इसके बाद यहाँ पर देखिए एक हम लोग buffer यूज़ करते हैं। आप लोग देखा होगा लोहा का बड़ा बड़ा आपका प्लेट टाइप का लगा होता है और ये यहाँ पर ये आपका जो locomotive का फ्रंट पोर्शन दिख रहा है, मान के चलिए एक locomotive से यहाँ पर सेंटर पर आपका और दूसरे locomotive को कनेक्ट करना या पीछे आपका बॉगी को कनेक्ट करना, तो हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पर एक चेन टाइप का कोई होता है और इसी चेन से हम लोग क्या करते हैं, दूसरे बॉगी को पीछे कनेक्ट करते हैं और नट बोल्ट से कस देते हैं। लेकिन यहाँ पर देखिएगा गोल गोल दोनों साइड में क्या होता है, आपका बड़ा लोहे का प्लेट लगा होता है और ये क्या करता है, पीछे जो बॉगी है उसके साथ अटैच हो जाता है। अब इस buffer से क्या फ़ायदा होता है कि locomotive या पीछे बॉगी ये दोनों कभी भी आपस में क्लैश नहीं करेगा। दोनों के बीच में प्रॉपर डिस्टेंस मेंटेन रखने के लिए हम लोग इसी buffer का यूज़ करते हैं। और buffer का मतलब ही होता है कि ये रेसिस्टेंस को या आपके क्रश को, क्रैक को या आपस में टकराने की जो पॉसिबिलिटी है उस पॉसिबिलिटी को घटाने का काम buffer करता है। और इस buffer के अंदर ये यानी सामने से आपको सिर्फ लोहे का प्लेट दिखेगा, लेकिन उसके अंदर स्प्रिंग सिस्टम लगा होता है। और यानी जब स्टे दो locomotive मान के चलिए लोको आपका ब्रेक लगा तो पीछे वाला बॉगी इसमें लगेगा, तो ये दोनों आपस में सट सकता है। तो उस समय हमारे इसके बीच में ये प्लेट यानी buffer के बीच में स्प्रिंग लगा होता है, दोनों को बैलेंस करने का काम करता है। ये आपका मान के चलिए लोको टर्निंग पर जा रहा है, टर्निंग के समय हमारा स्ट्रेस ज़्यादा होता है दोनों में, तो उस समय भी ये buffer आपका क्या करेगा, दोनों के बीच में डिस्टेंस मेंटेन करने का और दोनों को बैलेंस रखने का काम करता है। तो ये buffer दो लोको या दो हमारे पास बॉगी के बीच में डिस्टेंस को या हमारा स्ट्रेस को, टेंशन को मेंटेन करने का काम करता है। इसके अंदर स्प्रिंग का यूज़ किया जाता है, जिससे हमारे पास एक दूसरे लोको में बहुत ज़्यादा टकराने की पॉसिबिलिटी घट जाती है। ठीक है, ये buffer की बात होगी। इसके अलावा यहाँ पर व्हील हमने देखा है लोको का, यहाँ पर व्हील है और नीचे ट्रैक है जहाँ पर पटरी है बिछा हुआ, इसके ऊपर लोको चलेगा। तो ये आप तो जो जो डायग्राम के अंदर था वो सारी बात होगी। इसके अलावा कुछ और चीज़ें हैं जो हमने अलग यहाँ पर देखा है, लिखा हुआ है। तो head light की बात हमने किया, इसके अलावा flasher light की बात किया और हमारा buffer की बात कर लिया हमने, और horn. ये सारा आपका ऑक्सिलरी इक्विपमेंट के अंदर है और या ऑक्सिलरी सर्किट के अंदर इसका यूज़ किया जाता है। इसके अलावा हमारा ऑक्सिलरी इक्विपमेंट क्या है, blower. ठीक है, blower का मतलब हम लोग को मालूम है जिससे हवा यूज़ करते हैं। तो हवा हम लोग को यानी हाई प्रेशर के साथ एयर को हम लोग कहीं पर एयर को फॉल कराते हैं, गिराते हैं, स्ट्राइक कराते हैं, तो उसके लिए हम लोग blower का उपयोग करते हैं। तो सिमिलरली locomotive के अंदर भी बहुत सारा हमारा इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट होता है जिसके अंदर हीट प्रोड्यूस होता है। जैसे हमारे पास मान के चलिए लोको हमारे पास locomotive है, यहाँ पर इसका हमारे पास व्हील दिखाया है, तो हम लोग यहाँ पर क्या यूज़ करते हैं, ट्रांसफार्मर यूज़ करते हैं। और हमको मालूम है ट्रांसफार्मर के अंदर हीट प्रोड्यूस होता है, तो इस हीट को कम करने के लिए, इसको कूल रखने के लिए, ठंडा करने के लिए हम लोग blower का यूज़ करते हैं। सिमिलरली यहाँ पर रेक्टिफायर भी यूज़ किया जाता है, हम लोग रेक्टिफायर यूज़ करते हैं। रेक्टिफायर के अलावा हमारा स्मूथिंग रिएक्टर होता है, स्मूथिंग रिएक्टर का यूज़ करते हैं। इसके अलावा मोटर हमारा रन कर रहा है, उसके अंदर हीट प्रोड्यूस हो रहा है। तो जहाँ जहाँ पर भी हीटिंग इफेक्ट है, हीट हमारा जनरेट हो रहा है, उस हीट को कम करने के लिए, उस हीट को न्यूट्रलाइज करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, इस blower का यूज़ करते हैं। blower के अंदर हमारा कूल एयर हमारा जाता है, कूल एयर इसके माध्यम से निकलेगा और ये हाई प्रेशर के साथ निकलेगा और आपका ट्रांसफार्मर को ठंडा करने के लिए या उसके रेडिएटर को ठंडा करने के लिए स्मूथिंग रिएक्टर को ठंडा करने के लिए, या आपका जो मोटर है traction motor उसके अंदर हीट प्रोड्यूस हो रहा है उसको ठंडा करने के लिए ये आपका blower काम करता है। तो blower के माध्यम से हम लोग कूल एयर निकालते हैं और इस एयर का उपयोग हम लोग जो इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट है जहाँ जहाँ हीट प्रोड्यूस हो रहा है इस हीट को कम करने के लिए, ठंडा रखने के लिए हम लोग blower का उपयोग करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट air compressor, ये भी हमारा इंपॉर्टेंट रोल निभाता है। एयर कंप्रेशन बहुत जगह पर यूज़ होता है। आपको सबसे पहले इसका जो मेन इक्विपमेंट, मेन काम है, आपको मालूम होगा कि हमारा पेंटोग्राफ यूज़ करते हैं और हमारा ये ओएचई सिस्टम होता है और ओएचई में हमारा ओवरहेड इक्विपमेंट या ओवरहेड हमारा वायर गया हुआ होता है और यहाँ से पेंटोग्राफ, ये करंट कलेक्टिंग डिवाइस आपका, ये क्या करता है, नॉर्मल स्थिति में डाउन रहता है, लेकिन हमको जब करंट कलेक्शन का काम यानी हमारा ये इंटरनल सर्किट के अंदर सप्लाई देना होता है ट्वेंटी फाइव के वी, तो हम लोग क्या करते हैं, इसको ओएचई सिस्टम से कनेक्ट करते हैं और ये पेंटोग्राफ आपका राइज होता है। ठीक है, ये ऊपर नीचे डाउन होगा और ये इस तरह से नीचे रहता है, लेकिन धीरे धीरे फिर क्या करेगा, ये राइज करेगा और ओएचई सिस्टम के साथ ये कनेक्ट होगा और वहाँ से फिर करंट कलेक्शन करके ये ट्रांसफार्मर को देगा और इंटरनल हमारा सारा काम होगा। तो हम लोग पेंटोग्राफ को राइज करने के लिए यानी पेंटोग्राफ को उठाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, इसी air compressor का यूज़ करते हैं। यहाँ पर एक चैम्बर बना होता है air compressor जिसको कहते हैं। यहाँ पर बहुत कॉम्प्रेस्ड एयर हाई प्रेशर के साथ होगा और इसी हाई प्रेशर एयर को हम लोग यहाँ पर इसका यूज़ करेंगे और इसके माध्यम से हम लोग क्या करेंगे, पेंटोग्राफ को राइज करते हैं। तो सबसे पहला काम यानी पेंटोग्राफ को राइज करने के लिए या लोअर करने के लिए हम लोग कॉम्प्रेस्ड एयर का यूज़ करते हैं, यानी हम लोग ये air compressor का यूज़ करते हैं। इसके अलावा आपको मालूम होगा यहाँ पर हम लोग क्या दिखाया था पिछला डायग्राम के अंदर, हम लोग सर्किट ब्रेकर दिखाया था। ठीक है, और सर्किट ब्रेकर हमारा प्रोटेक्शन का काम कर रहा था। और ये जो सर्किट ब्रेकर आप लोग स्विच गियर प्रोटेक्शन में पढ़ा होगा एसजीपी के अंदर बहुत डिफरेंट टाइप का हम लोग स्विच डिफरेंट टाइप का सर्किट ब्रेकर की बात करते हैं, लेकिन यहाँ पर जो locomotive के लिए हम लोग सर्किट ब्रेकर की बात करते हैं वो एयर ब्लास्ट सर्किट ब्रेकर होता है। एबीसी से डिनोट करते हैं हम लोग एयर ब्लास्ट सर्किट ब्रेकर। और एयर ब्लास्ट सर्किट ब्रेकर के अंदर आपको मालूम होगा कि हम लोग बहुत हाईली कॉम्प्रेस्ड एयर रखते हैं और इसी हाईली कॉम्प्रेस्ड एयर के कारण ही हमारा क्या होता है, आर्क को क्वेंच करते हैं, यानी जो आर्क प्रोड्यूस हो जाता है उस आर्क को बुझाने के लिए हम लोग हाईली कॉम्प्रेस्ड एयर का यूज़ किया जाता है। तो वो हाईली कॉम्प्रेस्ड एयर हमको कहाँ से मिलेगा, इसी air compressor से मिलेगा। ठीक है, तो air compressor का यूज़ हम लोग पेंटोग्राफ को राइज या लोअर करने के लिए करते हैं। इसके अलावा सर्किट ब्रेकर के अंदर करते हैं या मैकेनिकल ब्रेकिंग सिस्टम के अंदर, यानी ब्रेक जो लगता है और locomotive की स्पीड को कम करने के लिए, आपके ट्रेन की स्पीड को कम करने के लिए भी आपका मैकेनिकल ब्रेक हम लोग लगाते हैं और उसके लिए भी कॉम्प्रेस्ड एयर का यूज़ किया जाता है। तो सब जगह पर कौन काम करेगा, यही air compressor काम करेगा और इसी की सहायता से आपका पेंटोग्राफ राइज या लोअर होगा, आपका सर्किट ब्रेक अंदर, सर्किट ब्रेकर के अंदर आर्क क्वेंचिंग का काम होगा या आपका मैकेनिकल ब्रेकिंग का काम होगा। ठीक है, ये समझ में आ रहा होगा। इसके अलावा exouster, ये भी मैकेनिकल ब्रेकिंग के लिए यूज़। exouster का मतलब क्या है, एग्जॉस्ट हो रहा होगा कोई चीज़ तो हम लोग किसी कंटेनर के अंदर एयर को बाहर निकाल लेते हैं और exouster के अंदर मोटर लगाते हैं जिससे एयर बाहर निकल जाता है और इसके अंदर वैक्यूम क्रिएट हो जाता है। और वैक्यूम जब क्रिएट हो जाएगा तो अब इस वैक्यूम की सहायता से भी हम लोग क्या करते हैं, ब्रेकिंग का काम करते हैं। यानी locomotive को रोकने के लिए, ब्रेक लगाने के लिए हम लोग exouster का यूज़ करते हैं, जहां पर वैक्यूम क्रिएट किया जाता है, किसी मोटर की सहायता से एयर को बाहर निकाला जाता है, वैक्यूम बनाया जाता है और वैक्यूम का उपयोग हम लोग ब्रेकिंग के लिए करते हैं। तो exouster का यूज़ भी हम लोग ब्रेकिंग के लिए करते हैं। नेक्स्ट हम लोग बात है, ये battery से, battery है और battery बहुत जगह पर यूज़ होता है और इलेक्ट्रिकल हमका locomotive के अंदर भी battery का यूज़ हो रहा है और कहाँ पर हो रहा है तो लाइटिंग के लिए, यानी आपका जो इनिशियल लाइटिंग है, प्रकाश के लिए बल्ब लगा हुआ है, उसके लिए battery यूज़ होगा। या आपका मान के चलिए एयर कॉम्प्रेस्ड है, एयर कॉम्प्रेस करने के लिए आपको एयर को कलेक्ट करना होगा और एयर कलेक्ट करने के लिए मोटर लगाना होता है और मोटर आपका कैसे चलेगा तो इसी battery सप्लाई से चलेगा, ठीक है। ये आपका मान के चलिए locomotive है और वो रुका हुआ है और उसके पास कोई सप्लाई नहीं है, उस समय अगर कोई भी इनिशियल सर्विस हमको चाहिए तो वो सर्विस कहाँ से मिलेगा हमको, इसी battery से मिलेगा, ठीक है। तो जो भी हमारा इनिशियल या इमरजेंसी सर्विस है वो हमारा सारा काम कौन पूरा करता है, ये battery उसको सप्लाई देता है। और इस battery को हम लोग चार्ज करने के लिए क्या करते हैं, या तो आप ऊपर से जो 25 केवी की सप्लाई आ रही हो उसको स्टेप डाउन करने के बाद रेक्टिफायर का यूज़ करते हुए आप battery को चार्ज कर सकते हैं, या दूसरा ऑप्शन आपके पास होता है जो locomotive है इसके नीचे आप क्या कर दीजिए, एक डीसी जनरेटर लगा दीजिए। और ये डीसी जनरेटर कैसे चलेगा, जब आपका locomotive रन करेगा तो locomotive रन करते समय आपका उसके व्हील रन करेगा और व्हील के साथ आप डीसी जनरेटर को कनेक्ट कर दीजिए और डीसी जनरेटर आपका ऑपरेट होगा और डीसी जनरेटर जो सप्लाई निकलेगी उस सप्लाई का यूज़ करके आप battery को चार्ज कर सकते हैं, ठीक है। और इसी battery जो चार्ज हो गया तो अब इस battery का सप्लाई आपको locomotive के अंदर इनिशियल सर्विस के लिए कर सकते हैं। तो I hope ये सारा चीज़ आपको, यानी आपका जो बेसिक इक्विपमेंट्स है या ऑक्सिलरी इक्विपमेंट भी इसको कहा जाता है, ये सारा Auxiliary Equipment आपको समझ में आया होगा। अगर हमारे इस चैनल पर आप नए हैं तो इसको subscribe कर लीजिए, अपने फ्रेंड को share कीजिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए। Thank you.